हेलो फ्रेंड नमस्कार अपना लोको यूट्यूब चैनल परिवार फिर से एक बार आपका स्वागत है दोस्तों अपना लोको यूट्यूब चैनल परिवार में रेलवे पलपल की अपडेटें मिलती रहती हैं दोस्तों रेलवे की न्यू वैकेंसी न्यू बेटिंग पास पास से शुरू हो जाएंगी और यह एक्जाम सुरू होने की पूरी चांस है लेकिन जो रजल्ट में जो पैटनर चेंज किया गया है यानि रजल्ट लेविल वाइज दिया गया है उसको लेकर चातर काफी आकरोस और गुस्से में हैं दोस्तों यानि लेविल के इसाब स कर दोस्तों दोस्तों थाच से ही रजल्ट दिया गया है रेलवे बोरा उसको लेकर पूरे ज对 जिनका सलेक्शन नहीं हुआ है वह मिदवार काफी गुससे हैं और कई जगई आंदोलन धना प्रदसन आधिक कर रहे हैं यानि आंदोलन कर रहे हैं और धना प्रदसन कर रहे हैं जो अब्यारती आंदोलन कर रहे हैं और और जो धना प्रदसन कर रहे हैं रेलवे की पट्री पे जाके बैठे हैं कहीं बस रोक रहे हैं कहीं जैसे रोड जाम कर रहे हैं ट्र यह कहा गया है कि रेलवे अग्यक्जाम से रह सकते हैं वो लोग वंचित यानि उन्हें की नस्ता ही रद कर दी जाएगी ऐसा सुनने में आ सबसें बइसार लेकिन ऐसा कर नहीं सकती है क्योंकि वो अपने हक्कि मांग कर रहें दोस्तों जैसा कि आपको पता है की इक Jaure तीन बंदे पास होते हैं ठीक है तो उसी प्रकार euh से इसकर किया किया है एक बंदे को कुई वख कर दिया है आपको इसन मास्टर में पास कर दिया टाइपिंग ड्यन कलर में या तैंप्ड कट से कौन से अच्छी फिर बदल करके इस तरीके से रजल्ट या रिखन किया जाए नाहीं किया रिजल्ट नोर्मलायजेसन क्या यह होता है कि क्या ऐसा होता है अच्छा वंदा भी पीछे रहाता है और जिसका मतलब हाइड पेपर मान के जिसे नॉर्मलाजिशन करते हैं वो बंद आगे लिकल जाता है तो इसे काफी फरक पड़ता है दोस्तों इसी परकार से अगर रजल्ट नॉर्मल आता है तो आपके कम से कम तीन से चारला कंड़िट और आपके क teams को 및ठने के चैंस मिल सकते यानि आपको सी युडिटी टू एको जयाने के चैंस मिल सकते है इसलिए उम्मिदवार जो भी अभ्यारती हैं वह सीब्टी बन के से आजाए और उसे त्यारी करने को मिल जाए तो उसी के बीच आपके रेलवे बढ़ती बोर्ड ने नोटिस जारी कर दिया है कि अगर जो भाई सीविटी टू एकजाम्स को लेके धर्ना प्रतसन कर रहें उनके लिए बहुत बुरी खबर है दोस्तों काफी आकरोस में है रेलवे सरकार भी और आप भी इसमें थोड़ा सयोग करें और इसको सूझ भूज करके थोड़ा एकजाम्स को होने दें या रद दोगी वो तो 2021 को यानि 25 तारीक को यह लेटर जारी किया गया है तो चलते हैं आपको ओपिसियल वेबसाइट पर लेचलता हूं दोस्तों यह उसका ओपिसियल लेटर है बाद सरकार रेलवे मंत्रायलर रेलवे भरती बोड सूचना जारी कर दी गई है इसमें लिखाया यह सग्यान में आ इस तरह की गत्विदियों को उस्तम इस तरह से अनसासन हींता प्रदसित करती है जो इस जो ऐसे उम्मिद्वारों को रेलवे सरकारी नौकरी के लिए अनुप्यूप्त बनाती है यानि दोस्तों यही एक नौटिस यहां पर इस पर श्रूप से लिखा है कि रेलवे सरकारी नौकरी रेलवे या सरकारी नौकरी यानि रेलवे से तो जाओगे जाओगे बाकिस आल नौकरी से भी जा सकते हैं ऐ बैर कानुनी गत्विदियों में लिप्त पाय जाने वाले उम्मिद्वारों को पुलिस कारवाई के साथ साथ औरें रेलवे से नौकरी प्राफ्ट करने की आजीवन पृतिविंदी। बकशेविभी किया जा सकता है यानि आज जी लिए प्रतिवन दितr कियाश कता है दोस्तों ऐसा विल्कुल न करें ज्यादा आक्रोस ना पहलएँ सांथि पूर्वध अपनी बात रखें या रेलवे मंत्रायले को और अपनी बात को सांती पूर्वग मनमाए ताकि सांती पूर्वग यह बात आगे तक जाए और मनें और इसमें कापी कंडिटों को फायदा होगा इसमें और इसी के साथ आगे लिखाए सभी आरारबी सत्य निष्टा के उच्टम मानकों को मान बना है रेलवे नौकरी के इच्चों को सला दी जाती है कि गुम्राम ना हो या ऐसे ताव तत्वों के प्रवाह में ना है जो अपने स्वार्थ को पूरा करने के लिए उनको इस्तमाल करने की कौसिस कर रहे हैं तो दोस्तों यह कापी अच्छी सूचना दिया है रेलवे भरती और इसी के साथ यह सूचना दी थी पच्चीस एक दोजार बाइस को पच्चीस एक दोजार बाइस यानि कली दिया है अदक च्रेलवे वरती बोर्ट तो दोस्तों थोड़ा कि आप भी समझें अगर रेलवे ने ऐसा कुछ सोचा होगा कि लेविल लेविल के इसाब से अगर इतना जादा अक्रोस ना करें सबी अभ्यारत्यों से निवेदन हैं आपसे हमारा इतना ना करें रेलवे बटी बोर्ट की बात को मान करें आप हो सकता आगे जाके आपको फायदा मिल सकता है या जो भी हो कुछ सो समझके ही इतना बड़ा फैसला लिया होगा बाकि अगर ऐ रेजल्ट आएगा रेजल्ट आएगा या फिर इसी रेजल्ट पर एक्जाम सोगी इसके बारे में मिनते हैं अगली वीडियो में कुछ नहां जान कारे लेक्षा आएंगे तब तक के लिए नमस्कार ताटा बाइबाई